हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ इंग्लिश का फुटप्रिंट्स विदाउट फीट बुक से chapter number eight the hack driver. इसके राइटर है सिंक्लेयर लुइस। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। हैक का मतलब होता है अ हॉर्स ड्रॉन व्हीकल, घोड़ा गाड़ी जिसको बोलते हैं। तो उस ड्राइवर उसके ड्राइवर के बारे में ये कहानी है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले एक brief introduction. A young lawyer comes to a village to serve summons on Oliver Lutkins. तो देखिए, एक यंग लॉयर होता है, वो एक विलेज में आता है क्या करने के लिए? समॉन्स सर्व करने के लिए। सर्व समॉन्स का मतलब क्या होता है? समॉन्स का मतलब होता है कोर्ट ऑर्डर, और सर्व मतलब किसी को देना। तो मान लीजिए ये कोई कोर्ट है, यहाँ से कोई ऑर्डर निकला कि किसी एक इंसान को कोर्ट में पेश करना है, और मान लीजिए वो इंसान यहाँ पे है, तो ये जो ऑर्डर है ना, ये ऑर्डर उस इंसान तक पहुँचाना होगा ना। तो ये ऑर्डर उस इंसान तक पहुँचाने का जो काम है, इसको ही बोलते हैं समॉन्स सर्व करना। ठीक है, तो यहाँ पर जो लॉयर है उसका काम, उसको काम मिला है कि वो कोर्ट का जो ऑर्डर है वो जाके किसको पहुँचा दे, ओलिवर लुटकिंस को पहुँचा दे। ठीक है, मतलब ओलिवर लुटकिंस को कोर्ट में पेश होना है, तो यंग लॉयर का काम है कि इसको लेके आए कोर्ट में। A friendly hack driver takes him round the village in search of Lutkins. तो यंग लॉयर कहाँ आया होता है? विलेज में आया होता है। तो यंग लॉयर का हेल्प करने के लिए कौन आता है? एक हैक ड्राइवर आता है, और वो उसको पूरा विलेज घुमाता है लुटकिंस की खोज में। ठीक है, तो डज he find him, तो क्या उसे, इस लॉयर को ओलिवर लुटकिंस मिलता है उस विलेज में या फिर नहीं? तो इस स्टोरी में देखेंगे हम लोग। और who is Lutkins, और ये लुटकिंस है कौन, ये भी हम लोग देखेंगे इस स्टोरी में। चलिए स्टार्ट करते हैं अब डिटेल्ड इसका एक्सप्लेनेशन। देखिए, after graduating with honours I became a junior assistant clerk in a magnificent law firm. तो देखिए, आप यहाँ पे हम अंडरलाइन भी किए हुए हैं, इस तरीके से आप भी अंडरलाइन कीजिए। अभी हम बताएंगे इन सबका क्या इंपॉर्टेंस है। तो ये जो नरेटर है, यहाँ पे आई जो है ये नरेटर है यहाँ के। तो इस स्टोरी को नरेट कौन कर रहा है? ये यंग लॉयर। ठीक है, तो देखिए, तो यंग लॉयर बोलते हैं कि ग्रेजुएशन करने का बाद, मतलब कॉलेज कंप्लीट करने का बाद विथ ऑनर्स, मतलब किसी एक सब्जेक्ट में स्पेशलाइजेशन करने का बाद, I became a junior assistant clerk in a magnificent law firm. उन्हें एक जॉब मिला, वो जॉब क्या था? जूनियर असिस्टेंट क्लर्क का जॉब जॉब था। ठीक है, और कहाँ पे मिला था ये? In a magnificent law firm. Magnificent मतलब शानदार, ठीक है, एक्सट्रीमली इंप्रेसिव। और लॉ फर्म क्या होता है? लॉ फर्म में होता है कि कुछ वकील्स आते हैं एक साथ और ग्रुप बना के एक बिजनेस खड़ा कर देते हैं। मतलब किसी को भी अपना केस सॉल्व करवाना होगा तो वो इस लॉ फर्म में जाएंगे और यहाँ पे कोई भी वकील इनका केस को हैंडल कर लेगा। ठीक है, तो इसी लॉ फर्म में जो हमारे यंग लॉयर है उनको जूनियर असिस्टेंट क्लर्क का पोस्ट मिला हुआ है। ठीक है, चलिए, I was sent not to prepare legal briefs but to serve summons like a cheap private detective. तो यहाँ पे यंग लॉयर का काम क्या था? लीगल ब्रीफ बनाने का काम नहीं था। लीगल ब्रीफ क्या होता है? अ रिटन लीगल डॉक्यूमेंट, मतलब किसी भी केस का लिखा लेखा जोखा कि उस केस में क्या क्या हुआ है, कौन विटनेस है, कौन कल्प्रिट है, ये सब चीज़ का रिटन डॉक्यूमेंट को बोलते हैं लीगल ब्रीफ। तो यहाँ पे यंग लॉयर का काम लीगल ब्रीफ बनाना नहीं था, बल्कि क्या था? समॉन्स को सर्व करना था।
जैसा कि हमने यहाँ पे इंट्रोडक्शन में भी देखा कि इनका काम क्या था, सर्व समॉन्स। इसीलिए यहाँ पे समॉन्स सर्व करने का काम को कंपेयर किया गया है एक चीप प्राइवेट डिटेक्टिव के काम से, ठीक है। जैसे जिस तरीके से एक डिटेक्टिव किसी खुफिया चीज़ का पता लगाता है, उसी तरीके से यहाँ पर इस यंग लॉयर को भी अपने क्लाइंट को ढूंढ ढूंढ के उन्हें समॉन्स को देना होता था, ठीक है। I had to go to dirty and shadowy corners of the city to seek out my victims. तो अभी तो ये जो नरेटर है यंग लॉयर, ये एक सिटी में रहते थे, ठीक है। तो इन्हें उस सिटी के काफ़ी गंदे इलाके में, शैडोई कॉर्नर्स, ठीक है, अंधकार भरे इलाके में जहाँ पे इलीगल काम होता है, वहाँ पे जाना पड़ता था अपने विक्टिम्स को ढूंढने के लिए। विक्टिम्स को ढूंढने के लिए मतलब जिसको समॉन्स सर्व करना है उसको ढूंढने के लिए, ठीक है। Some of the larger and more self confident ones even beat me up. और कई सारे तो ऐसे ऐसे विक्टिम उसके होते थे जो काफ़ी हट्टे कट्टे होते थे और काफ़ी सेल्फ कॉन्फिडेंट होते थे, मतलब उनको कोर्ट से कोई डर नहीं लगता था। ये लोग तो क्या करते थे, इस नरेटर को पीट भी देते थे, ठीक है। तो इसीलिए I hated this unpleasant work and the side of the city life it reveal to me. इसलिए मैं इस काम को काफ़ी हेट करने लग गया। और सिटी लाइफ का जो ये साइड है, नॉर्मली हम लोग सिटी लाइफ देखते हैं तो हमें चकाचौंध सड़कें और चमचमाती हुई दुकानें दिखती है, लेकिन यहाँ पे सिटी लाइफ का एक गंदा साइड उन्हें देखने को मिल रहा था, उन्हें मतलब कि इन्हें यंग लॉयर को, ठीक है। तो इसीलिए वो इस काम को हेट करने लग गए। I even considered fleeing to my home town where I could have been a real lawyer right away without going through this unpleasant training period. कहीं कब कभी कभी तो नरेटर के मन में ये भी ख्याल आता था कि क्यों ना मैं अपने होम टाउन चला जाऊं जहाँ पे ये सीधे जाके एक लॉयर बन सकते हैं without going through this unpleasant training period. इसका मतलब यहाँ पे जो ये काम कर रहे हैं, इस लॉ फॉर्म में जो काम कर रहे हैं, किस पोस्ट में, जूनियर असिस्टेंट क्लर्क के पोस्ट में, ये इसलिए काम कर रहे हैं क्योंकि ये इनका क्या है, ट्रेनिंग पीरियड है। ऐसा होता है, हाँ, कोई भी कोर्स करने के बाद, वकील का पढ़ाई करने के बाद आप ऐसा नहीं कि डायरेक्ट वकील बन जाएंगे, आपको पहले ट्रेनिंग लेना होता है, ठीक है, उसके बाद आप एक केस लड़ने लायक होंगे। चूँकि यहाँ पे ये ट्रेनिंग कर रहे कर रहे हैं इसलिए इन्हें ऐसा काम करना पड़ रहा है, सब समो छोटा मोटा काम करना पड़ रहा है। तो इसलिए ये बोल रहे हैं कि अगर मैं अपने होम टाउन चला जाऊँ तो वहाँ पे बिना ट्रेनिंग किए ही वो डायरेक्टली क्या बन सकते हैं, एक लॉयर बन सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा ऐसा उनके मन में ख्याल आता था। तो इस फर्स्ट पैरा से हमें क्या क्या बात याद रखना है। सबसे पहला बात कि वो कहाँ पे काम करते थे, in a magnificent law firm में काम करते थे, ठीक है। उनका पोस्ट क्या था, जूनियर असिस्टेंट क्लर्क का पोस्ट था। और वहाँ पे वो काम क्या करते थे, समॉन सर्व करते थे, और इस काम को वो काफ़ी हेट करते थे, ठीक है। तो हेट करने का कितना रीज़न है, तीन रीज़न हमने देखा। नंबर वन, तो उनका काम था सर्व समॉन, ये ये काम को वो हेट करते थे। दूसरा, he had to go to dirty and shadowy corners of the city to seek out his victims, ये दूसरा रीज़न है कि उन्हें गंदे इलाकों में जाना पड़ता था। और तीसरा रीज़न ये है कि कभी कभी जो लार्जर और जो सेल्फ कॉन्फिडेंट जो विक्टिम्स होते थे वो उन्हें क्या करते थे, पीट देते थे, ठीक है। तो ये तीन रीज़न से वो अपने काम को हेट करते थे। कि very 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 important question बनता है एग्जाम में, ठीक है, कि उनको अपना काम पसंद क्यों नहीं था।
समझे इतना? चलिए आगे बढ़ते हैं। So I rejoiced one day when they sent me out forty miles in the country to a town called New Mullion to serve summons on a man called Oliver Lutkins. तो इसलिए मैं काफ़ी खुश हुआ एक दिन जब मुझे कहाँ भेजा गया, फोर्टी माइल्स दूर भेजा गया इन अ कंट्री। कंट्री मतलब रूरल एरिया। तो किसी रूरल एरिया में चालीस मील दूर उन्हें भेजा गया, कहाँ पे, एक शहर में, एक टाउन में जिसका नाम था न्यू मुलियन। क्यों भेजा गया? To serve summons on a man called Oliver Lutkins. इस ओलिवर लुटकिंस नामक इंसान को समॉन्स को सर्व करना था, ठीक है। क्यों देना था? क्योंकि we needed this man as a witness in a law case and he had ignored all our letters. तो ये जो इंसान था ओलिवर लुटकिंस, ये एक विटनेस का काम करता किसी एक केस को सुलझाने में, ठीक है। और इसको कई सारे लेटर्स भेजे गए, ये इसने सभी लेटर्स को इग्नोर कर दिया। तो इसलिए इस बार खुद ही जो यंग लॉयर है इन्हें खुद ही जाके इन्हें पकड़ के लाना था, ठीक है, कोर्ट का ऑर्डर दिखाते हुए। तो इतना समझे। तो ये बात आप याद रखिएगा कि वो अब किस टाउन में जा रहे हैं, न्यू मुलियन में जा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इन्हें ओलिवर लुटकिंस को पकड़ना है और ये इनका काम क्या है, ये एज अ विटनेस सर्व करेंगे इन अ लॉ केस में। इतना समझे। चलिए, When I got to New Mullion, my eager expectations of a sweet and simple country village were severely disappointed. तो जब मैं न्यू मुलियन गया, मैं मतलब यंग लॉयर, ठीक है, तो जब मैं न्यू मुलियन गया तो my eager expectations of a sweet and simple country village, तो ये इनके मन में काफ़ी इच्छाएँ थी, आशाएँ थी कि वहाँ पे जाके इन्हें क्या देखने को मिलेगा, एक काफ़ी सुंदर सा और सिंपल सा रूरल एरिया का विलेज देखने को मिलेगा। लेकिन उनका ये आशा निराशा में बदल गया। क्यों? क्योंकि its streets were rivers of mud with rows of wooden shops either painted a sour brown or bare of any paint at all. तो क्यों उन्हें यहाँ पे निराशा देखने को मिला? क्योंकि वहाँ के जो रास्ते थे, उस विलेज के जो रास्ते थे, वहाँ पे मानो कीचड़ की नदियाँ बह रही हो, ठीक है, with rows of wooden shops, और किनारे किनारे में लकड़ी की दुकानें थी, Either painted a sour brown, और सब में क्या तो एक गंदा सा ब्राउन कलर किया हुआ था या फिर कोई पेंट ही नहीं था, ठीक है। तो ऐसा कुछ उन्हें सीन देखने को मिला, तो ये सीन उन्हें काफ़ी निराश कर गया। The only agreeable sight about the place was the delivery man at the station. एक अच्छा चीज़ उन्हें वहाँ पे सिर्फ यही चीज़ देखने को मिला कि स्टेशन पे, मतलब रेलवे स्टेशन पे एक डिलीवरी मैन था, तो वो उन्हें काफ़ी पसंद आ गया। अब देखते हैं उस डिलीवरी मैन का क्या खास बात है। He was about forty, red faced, cheerful and thick about the middle. वो लगभग चालीस साल का था, उसका चेहरा लाल था, वो चीयरफुल था, ठीक है, खुशमिजाज था, and thick about the middle, और बीच में मोटा था, मतलब उसका पेट निकला हुआ था। His working clothes were dirty and well worn and he had a friendly manner. उसका जो कप, उसने जो कपड़ा पहना हुआ था वो गंदा था और काफ़ी वेल वॉर्न, काफ़ी घिस गया था वो कपड़ा, लेकिन he had a friendly manner, मतलब उसका बिहेवियर काफ़ी फ्रेंडली था। You felt at once that he like people. आप अगर उनसे मिलेंगे तो आप एक बार में समझ जाएंगे कि उसे लोग पसंद है, ठीक है। तो ये सब जो अंडरलाइन किया हुआ है ये सब हो गया उस डिलीवरी मैन का कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। और भी हमें देखने को मिलेगा, चलिए देखते हैं आगे। I want I told him to find a man named Oliver Lutkins. तो हमारे जो नरेटर है यंग लॉयर, ये उस डिलीवरी मैन के पास जाते हैं और बोलते हैं कि मैं यहाँ पे ओलिवर लुटकिंस नामक एक इंसान को ढूंढने के लिए आया हूँ, ठीक है। Lutkins, I saw him around here about an hour ago, hard fellow to catch though, always up to something or other. तो वो डिलीवरी मैन बोलता है कि लुटकिंस, मैंने अभी अभी उसे एक घंटे पहले यहाँ पे देखा था, काफ़ी मुश्किल है उसे पकड़ पाना, वो हमेशा कुछ ना कुछ करता रहता है। He is probably trying to start up a poker game in the back of Fritz shop. यहाँ पे जो लिखा हुआ है F R I T Z, इसको आप प्रोनाउंस कैसे करेंगे, F R I T S, Fritz, ठीक है, जेड साइलेंट हो जाएगा। तो वो डिलीवरी मैन बोलता है, बताता है कि अभी वो ओलिवर लुटकिंस कहाँ गया होगा, he is probably trying to start up a poker game, वो एक पोकर गेम खेलने गया होगा फ्रिट्स की दुकान के पीछे, ठीक है। पोकर गेम क्या होता है, एक कार्ड का गेम होता है। I tell you boy, is there any hurry about locating Lutkins, मतलब कि मैं तुम्हें बताता हूँ, बॉय, बॉय मतलब यहाँ पे है फ्रेंड, ठीक है, लेकिन दोस्त मैं तुम्हें बताता हूँ, क्या कोई जल्दबाजी है उसे ढूंढने में। Yes, I want to catch the afternoon train back to the city, I was very important and secret about it. तो हमारे जो नरेटर है यंग लॉयर, ये बोलते हैं कि हाँ, मैं दोपहर वाली ट्रेन पकड़ के वापस शहर जाना चाहता हूँ। I was very important and secret about it. तो बस जो हमारे जो नरेटर है वो सिर्फ इतना ही बताते हैं कि मैं सिर्फ दोपहर वाली ट्रेन को पकड़ के जाना चाहता हूँ, वो पूरा बात नहीं बताते हैं। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैं काफ़ी अपने काम को लेकर काफ़ी सीरियस था और काफ़ी सीक्रेट भी था, मैं किसी को रिवील नहीं करना चाहता था ये बात। I will tell you what, I have got a hack and I will get it out and we can drive around together and find Lutkins. तो वो डिलीवरी मैन सजेस्ट करता है कि मैं आपको बताता हूँ कि आप क्या कर सकते हैं। I have got a hack, मेरे पास एक हैक है, मतलब एक घोड़ा गाड़ी है। I will get it out, मैं उसे निकालता हूँ और फिर हम दोनों उसमें बैठ के लुटकिंस को ढूंढ लेंगे। I know most of the places he hangs out, मुझे पता है ज़्यादातर ऐसी जगह है जहाँ पे वो जाता है, ठीक है। He was so open and friendly that I glowed with the warmth of his affection. तो बस डिलीवरी मैन का ये लाइन सुन के ना कि मैं अपना हैक गाड़ी निकालता हूँ और फिर हम दोनों मिल के ढूंढेंगे, ये बात सुन के तो हमारे जो नरेटर है वो उसके ऊपर फिदा हो गए। फिदा हो गए मतलब ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि I glowed with the warmth of his affection, उसका इतना प्यार भरा रवैया देखकर वो काफ़ी मतलब गदगद हो गए, मतलब काफ़ी उन्हें अच्छा लगा नरेटर को। तो यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि उस डिलीवरी मैन का एक और खासियत है यहाँ पे, वो काफ़ी ओपन है और फ्रेंडली है। और भी कई सारा खासियत हमने ऊपर दिखाई कि वो रेड फेस्ड फोर्टी वगैरह वगैरह जो था वो सब आपको याद रखना ही है, उसमें एक और ऐड हो गया, he was very open and friendly, ठीक है।
I knew of course that he wanted the business but his kindness was real. एक बात तो मुझे पता था कि उसे क्या चाहिए था, बिजनेस चाहिए था। बिजनेस मतलब उसे अपने हैक के लिए एक पैसेंजर चाहिए था, तो वो मेरे से कमाएगा ये बात तो सही है, लेकिन his kindness was real, तो जो वो प्यार मेरी तरफ दिखा रहा था वो असली था, ठीक है। I was glad the fare money would go to this good fellow. मैं इस बात से खुश भी था कि जो भाड़े का किराया है वो इस भले इंसान को जाएगा। आखिर में मुझे ओलिवर लुटकिंस को तो ढूंढना ही है और उसे ढूंढने के लिए मैं किराया किसी ना किसी को ना किसी को पे करूँगा ही, तो क्यों ना वो किराया इस इंसान को ही जाए, ठीक है, क्योंकि ये इंसान काफ़ी काइंड है, ओपन है, फ्रेंडली है, ठीक है। I managed to bargain down to two hours and dollar and then he brought from his house nearby a sort of large black box on wheels. तो मैंने वहाँ पे मोल भाव कर करके किराया कितने पे सेट किया, एक घंटे का दो डॉलर, ठीक है। आपको पता है एक डॉलर कितना होता है, सेवेंटी फाइव रुपीज़ ना, तो दो डॉलर कितना हो गया, डेढ़ सौ रुपया हो गया एक घंटे का। उसके बाद वो जो डिलीवरी मैन था वो कहाँ जाता है, कहीं पे आसपास में ही उसका घर होगा, तो अपने उस घर में से क्या लेके आता है, एक बड़ा सा काला बॉक्स लेके आता है जो कि क्या पे रखा हुआ है, चक्कों पे रखा हुआ है। मतलब इस तरीके से वो उस हैक को डिस्क्राइब करते हैं। ये आप देख पा रहे हैं, एक इसको ब्लैक बॉक्स बोला गया है और ये व्हील्स पे रखा हुआ है, मतलब यही है हमारा हैक पूरा, ठीक है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये है Hack Driver और ये हमारे कौन होंगे, यंग लॉयर। चलिए, तो ये आप रेट याद कर लीजिएगा कितना पे सेट हुआ था। He remarked, well young man, here's the carriage, and his wide smile made me into an old friend. तो वो डिलीवरी मैन हैक लेके आता है और बोलता है कि ये देखो young man, here's the carriage, ये रहा हमारा कैरेज मतलब घोड़ा गाड़ी, एंड his wide smile, और इतना बोल के वो काफ़ी बड़ा मुस्कान देता है, जिस वजह से हमारे नरेटर को फील होता है कि वो दोनों काफ़ी एक पुराने दोस्त थे, ठीक है। These villagers are so ready to help a stranger, और वो सोचते हैं मन में कि ये जो गांव वाले लोग होते हैं ये किसी भी अजनबी को कितना आसानी से हेल्प कर देते हैं, ठीक है। He had already made it his own task to find Oliver Lutkins for me, और ऐसा लग रहा था यहाँ पे नरेटर को ऐसा लग रहा था कि ये जो Hack Driver है मानो इसने इसका काम अपने सिर ले लिया हो। He said, I don't want to interfere young fellow, but my guess is that you want to collect some money from Lutkins. तो डिलीवरी मैन, तो हमें अभी तक समझ में आ गया कि ये जो डिलीवरी मैन था यही Hack Driver भी है, जो कि हमारे स्टोरी का टाइटल भी है, ठीक है। तो अब से हम इसको Hack Driver बोलेंगे, ठीक है, डिलीवरी मैन नहीं बोलेंगे। तो ये Hack Driver बोलता है कि इस नरेटर को बोलता है कि I don't want to interfere young fellow, मतलब कि मैं तुम्हारे काम में दखल नहीं देना चाहता हूँ, लेकिन जहाँ तक मेरा अनुमान है मुझे लगता है कि तुम्हें भी उस लुटकिन से, लुटकिन से मतलब ओलिवर लुटकिन से कुछ पैसे कलेक्ट करने हैं, इसलिए तुम उसे ढूंढ रहे हो। He never pays anybody a cent, वो किसी को भी एक पैसा तक नहीं देता है। सेंट क्या होता है, जैसे कि सौ सेंट मिलके एक डॉलर बनता है, ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। तो वो किसी को एक पैसा एक सेंट तक नहीं देता है। He still owes me fifty cents on a poker game. तो आ, ये जो Hack Driver है ये बोलता है कि मैं भी उससे फिफ्टी सेंट पाता हूँ, एक पोकर गेम में मैंने जीता था। I was fool Enough to play with him. मैं काफ़ी बेवकूफ़ था कि मैं उसके साथ खेला क्योंकि उसने मुझे पैसा ही नहीं दिया। He is not really bad but it's hard to make him part with his money. फिर वो Hack Driver बोलता है कि वो अंदर से बुरा नहीं है, लेकिन बस यही एक डिसएडवांटेज है कि वो अपने पैसों को लेके कभी शेयरिंग नहीं करता है, ठीक है, पैसे उसे निकालना निकाल पाना बहुत मुश्किल है। If you try to collect from him in those fancy clothes he will be suspicious and get away from you. तो अगर आप इतने सूट बूट पहन के, अभी हमने पिक्चर में भी देखा इनका कपड़ा काफ़ी अच्छा है वकील साहब का, तो Hack Driver उन्हें बोलते हैं कि अगर आप इन फैंसी क्लोथ्स में जाएंगे तो वो आप पे शक करेगा, ठीक है, और आपको देख के वहाँ से भाग जाएगा। If you want I will go into Fritz and ask for him and you can keep out of sight behind me. तो यहाँ पे Hack Driver उस यंग लॉयर को सजेस्ट करते हैं कि अगर आप चाहें तो मैं फ्रिट्स की दुकान में जाऊँगा। याद है आपको फ्रिट्स की दुकान क्या होगा यहाँ पे, ये रहा, मैंने यहाँ पे येलो से हाईलाइट किया हुआ है, आपको भी ऐसे ही कुछ मार्क करके रखना है। ये पहला प्लेस है जहाँ पे ये लोग ओलिवर लुटकिंस को ढूंढने के लिए जाते हैं, ठीक है। फ्रिट्स की दुकान के पीछे में क्या खेला जाएगा, एक पोकर गेम खेला जाएगा और यहीं पे अनुमान है कि वो ओलिवर लुटकिंस आया होगा। तो यहाँ पे Hack Driver सजेस्ट करता है कि अगर आप चाहें तो मैं उस फ्रिट्स की दुकान में जाऊंगा और उसके बारे में पूछूंगा, ठीक है, and you can keep out of sight behind me, और आप मेरे पीछे छिप के रहना ताकि उसे शक ना हो। तो ये लाइन का एक खास इंपॉर्टेंस है, ठीक है, इसको बाद में समझाएंगे। चलिए फिलहाल आप इतना समझे तो आगे बढ़ते हैं। I loved him for this, by myself I might never have found Lutkins. तो ये बात सुनकर नरेटर का कॉन्फिडेंस और भी बिल्डअप हो गया उस Hack Driver पे, ठीक है। वो सोचते हैं मन ही मन में कि मैं अगर खुद से लुटकिंस को ढूंढने के लिए निकलता तो कभी लुटकिंस को ढूंढ ही नहीं पाता, लेकिन with the help of hack driver's knowing help I was sure of getting my man. लेकिन इस Hack Driver का इतना अच्छा हेल्प मिलने का वजह से मुझे यकीन हो गया कि मैं उस लुटकिंस को पकड़ ही लूँगा। I took him into my confidence and told him that I wanted to serve the summons on Lutkins, that the man had refused to be a witness when his information would have quickly settled our case. तो अब देखिए, अब उस Hack Driver ने तो काफ़ी कॉन्फिडेंस जीत लिया नरेटर का। अब नरेटर भी सोच रहे हैं कि मैं भी उसे कुछ सच्चाई बता के उसका कॉन्फिडेंस भी जीत लूँ, ठीक है। तो इसलिए वो क्या करते हैं, I took him into my confidence, उसका कॉन्फिडेंस जीतने के लिए उन्हें सारा सच सच बता देते हैं। क्या बताते हैं, I wanted to serve the summons on Lutkins. वो बोलते हैं कि मैं लुटकिंस को समॉन्स सर्व करने के लिए आया हुआ हूँ, ठीक है। और ये भी बताया कि उस ओलिवर लुटकिंस ने, यहाँ पर मैन मतलब कौन है, ओलिवर लुटकिंस, उसने विटनेस बनने से रिफ्यूज़ कर दिया है, ठीक है। उसे कई लेटर भेजे गए हैं, उन्होंने एक भी लेटर का रिस्पॉन्ड नहीं किया। When his information would have quickly settled our case. और ये मैन इतना इंपॉर्टेंस है हमारे केस के लिए कि ये एक बार आके अगर गवाही दे देना तो हमारा केस आसानी से सॉल्व हो जाए, ठीक है। तो ये सब बात नरेटर ने उस Hack Driver को बताया।
The driver listen earnestly, earnestly मतलब सीरियसली, तो काफ़ी ध्यान से उस Hack Driver ने इन सब बातों को सुना। At the end he hit me on the shoulder and laughed. तो बात जब खत्म हो गया तो वो अपने कंधे को थपथपाता है और हंसता है और बोलता है well will give brother Lutkins a little surprise, मतलब कि ठीक है चलो हम अपने भाई लुटकिंस को एक सरप्राइज देते हैं। Let's start driver. तो नरेटर उसको बोलते हैं Hack Driver को कि ड्राइवर स्टार्ट करो। तो ये बात कहीं ना कहीं उस Hack Driver को ख़राब लग जाता है और बोलता है कि most folks around here call me Bill और Magnuson, my business is called William Magnuson fancy carting and hacking. बोलता है कि यहाँ पर ज़्यादातर लोग मुझे क्या बोल के बुलाते हैं, बिल या फिर मैग्नूसन बोल के बुलाते हैं। यहाँ पे जो नरेटर है उसको क्या बोल के बुला दिए थे, ड्राइवर बोल के बुला दिए थे, ठीक है। इसलिए वो उन्हें बोलता है कि मुझे बिल या फिर मैग्नूसन कहते हैं और मेरे बिजनेस का नाम ये है। All right Bill, shall we proceed to Fritz. तो नरेटर अब बोलते हैं कि ठीक है बिल, अब उसको बिल बोल के बुलाते हैं, ठीक है, चलो फ्रिट्स की दुकान में। Yes, Lutkins is just as likely to be there as anywhere. तो Hack Driver बोलता है कि हाँ चलो, लुटकिंस वहाँ पे होने का उतना ही चांस है जितना कि बाकी जगह, मतलब वो कहीं भी हो सकता है, वो वो बोलते हैं। Plays a lot of poker, वो काफ़ी पोकर गेम खेलता है। He is good at deceiving people, क्योंकि उसे लोगों को धोखा देने में वो काफ़ी माहिर है, ठीक है। तो यहाँ पे एक और कैरेक्टर पता चल गया उस ओलिवर लुटकिंस का, ठीक है। यहाँ पे भी एक कैरेक्टर था, इसको भी अंडरलाइन कर लीजिएगा कि वो अंदर से बुरा नहीं है लेकिन पैसे से वो शेयरिंग नहीं करता है। चलिए, Bill seem to admire Lutkins talent for dishonesty. और कहीं ना कहीं नरेटर को फील होता है कि ये जो Hack Driver है, अब देखिए Hack Driver का कितना सारा नाम आ गया, एक तो था डिलीवरी मैन, ठीक है, दूसरा हो गया Hack Driver, अब यहाँ पे अब बिल बोल के बुलाया जाएगा, ठीक है। आप कंफ्यूज मत होइएगा, बिल या फिर मैग्नूसन जब भी बोलेंगे आप समझिएगा ये Hack Driver को ही बोला जा रहा है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि नरेटर को फील होता है कि बिल जो है ना वो कहीं ना कहीं एडमायर करता है लुटकिंस को उसके डिसऑनेस्टी के टैलेंट को लेकर, ठीक है, कि लुटकिंस कितना अच्छे से धोखा दे देता है। तो इस बात से कहीं ना कहीं लग रहा था कि बिल को काफ़ी पसंद है Oliver Lutkins. I felt that if he had been a policeman he would have caught Lutkins respectfully and jailed him with regret. और नरेटर को ये फील होता है कि अगर ये बिल मतलब जो Hack Driver है ये अगर पुलिसमैन होता तो ये काफ़ी रेस्पेक्टफुली उस लुटकिंस को गिरफ्तार करता और काफ़ी रिग्रेट, काफ़ी अफसोस के साथ उसे जेल में डालता, ठीक है। तो ऐसा कुछ उन्हें फील होता है। Bill led me into Fritz, तो बिल उन्हें नरेटर को फ्रिट्स की दुकान में ले जाता है और वहाँ पे बोलता है कि have you have you seen Oliver Lutkins around today. वहाँ पे पूछता है कि क्या आपने ओलिवर लुटकिंस को देखा है आज। Friend of is looking for him, उनके एक दोस्त उन्हें ढूंढ रहे हैं। सेड बिल चेरीली, काफ़ी खुशी से वो इस सब बात को बोलते हैं।
बिल बोलता है, ठीक है, उस दुकान में। Fritz looked at me hiding behind Bill. तो जो फ्रिट्ज है वो देख लेता है कि मैं बिल के पीछे पीछे छिप रहा हूँ, इसलिए वो कुछ हिचकिचाता है दुकान वाला। एंड then admitted, और बोलता है कि हाँ, he was in here a little while ago, guess he has gone over to Gustav's to get a shave. तो वो बोलता है कि हाँ, वो थोड़ी देर पहले यहाँ पे आया हुआ था और जहाँ तक मेरा अनुमान है वो गुस्ताफ्स की दुकान में गया है शेविंग कराने के लिए। तो पहला अटेम्प्ट इनका फ्रिट्ज की दुकान में अनसक्सेसफुल हो गया। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। Well if he comes in tell him I am looking for him. तो बिल उन्हें बोल देता है, फ्रिट्ज को बोल देता है कि अगर वो यहाँ पे आता है, कौन आता है, ओलिवर लुटकिंस अगर यहाँ पे आता है तो बोल देना कि मैं उसे ढूंढ रहा हूँ। We drove to Gustav's barber shop. तो ये दोनों मिलके, कौन दोनों मिलके, हमारे जो नरेटर है यंग लॉयर और Hack Driver मतलब बिल, ये दोनों मिलके अब कहाँ जाते हैं, गुस्ताफ्स की नाई की दुकान में जाते हैं। तो ये उनका सेकंड प्लेस है, ठीक है। फर्स्ट प्लेस कहाँ था, फ्रिट्स शॉप, सेकंड प्लेस है Gustav's barber shop. Again Bill Bill went in first. तो एक बार फिर से बिल पहले जाते हैं। And I lingered at the door, और जो नरेटर है यंग लॉयर, ये दरवाजे पर ही वेट करते हैं। He asked not only the Swede but two customers if they had seen Lutkins. तो वहाँ पे जाके उस बार्बर से पूछता है, तो वो वहाँ पे बार्बर जो था वो स्वीड था, मतलब स्वीडन का रहने वाला था, ठीक है। वो उनसे पूछता है और साथ ही साथ वहाँ पे जो दो कस्टमर जो सेविंग करा रहे थे उनसे भी पूछता है लुटकिंस के बारे में। The Swede had not, तो स्वीड ने उस लुटकिंस को नहीं देखा था। He said angrily, और वो काफ़ी वो गुस्से से भी बोलता है। कौन गुस्से से बोलता है, वो स्वीड मतलब जो बार्बर है वो बोलता है कि I haven't seen him, मैंने उसे नहीं देखा है, एंड don't care to, मैं उसे देखना भी नहीं चाहता हूँ। But if you find him you can just collect that dollar thirty five he owes me. अगर वो अगर तुम उसे ढूंढ लेते हो तो कृपया करके थर्टी फाइव डॉलर उससे कलेक्ट भी कर लेना जो मैं उससे पाता हूँ। One of the customers thought he had seen Lutkins walking down Main Street this side of the hotel. तो वहाँ पे दो कस्टमर में से एक कस्टमर सोच के सोचता है और बोलता है कि उसने लुटकिंस को कहाँ पे देखा है, मेन स्ट्रीट में चलते हुए देखा है। मेन स्ट्रीट कहाँ पे, होटल के साइड में है, ठीक है। तो यहाँ पे उनका सेकंड अटेम्प्ट भी क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। तो as we climb back to the hack, Bill concluded that since Lutkins had exhausted his credit at Gustav's, he had probably gone to Gray's for a shave. तो जब वो दोनों जाके हैक पे बैठ जाते हैं तब बिल क्या बोलता है कि चूंकि ओलिवर लुटकिंस ने अपना सारा क्रेडिट मतलब उधारी लेने का सीमा गुस्ताफ्स की दुकान में ख़त्म कर दिया है, उधारी में बाल कटवा कटवा के, तो वो अब कहाँ गया होगा, ग्रे की दुकान में गया होगा शेविंग करवाने के लिए, ठीक है। तो ग्रेज बार्बर शॉप ये हमारा थर्ड प्लेस है जहाँ पे लोग जाते हैं अब। तो at Gray's barber shop we missed Lutkins by only five minutes. तो यहाँ पे भी उन्हें नहीं मिल पाता है ओलिवर लुटकिंस, पाँच मिनट पहले ही वो वहाँ से जा चुका होता है। He had just left probably for the pool room. अब हो सकता है वो कहाँ पे गया होगा, पूल रूम में गया होगा। पूल रूम आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, ऐसे गेम को बोलते हैं जहाँ पे ये गेम खेला जाता है, ठीक है, उसको पूल रूम बोलते हैं। At the pool room it appear that he had just bought a pack of cigarette and gone out. तो पूल रूम में जाने के बाद इन्हें पता चलता है, ऐसा लगता है कि पूल रूम में ओलिवर लुटकिंस ने क्या खरीदा है, सिर्फ एक पैक ऑफ सिगरेट खरीदा है और फिर वहाँ से निकल चुका है। तो ये भी अटैम्प्ट उनका फेल हो जाता है। So we pursued him just behind him but never catching him. तो हम उसका पीछा करते जा रहे थे, हम ठीक उसके पीछे थे लेकिन कभी उसे पकड़ नहीं पा रहे थे। For an hour till it was past one o'clock. ऐसे करते करते एक घंटा बीत जाता है और एक बज जाता है। I was hungry, और मुझे भूख लग जाता है। मुझे भूख लग जाता है मतलब हमारे नरेटर यंग लॉयर को भूख लग जाता है। But I had so enjoyed Bill's rough country opinions about his neighbour that I scarcely cared whether I found Lutkins or not. लेकिन जब ये लोग उस हैक में बैठ के लुटकिंस को ढूंढ रहे होते हैं तो जो बिल है वो अपना कंट्री का जो ओपिनियन है, रूरल एरिया का जो भी ओपिनियन है अपने पड़ोसियों को लेकर, वहाँ के लोगों को लेकर, ये सब बिल नरेटर से शेयर करता है। ठीक है, तो ये सब बात नरेटर को काफ़ी अच्छा लगता है सुन के। तो इसीलिए नरेटर को इस बात का फिक्र हट जाता है कि वो लुटकिंस को पकड़े या फिर ना पकड़े, क्योंकि वो अपने इस जर्नी को काफ़ी इंजॉय कर रहे थे उस हैक ड्राइवर के साथ में। ठीक है, और हमें पता ही है ये जो हमारे नरेटर है ये कहाँ के रहने वाले हैं, सिटी के रहने वाले हैं, और सिटी का उनका लाइफ उन्हें पसंद नहीं आता है, ना काम पसंद आता है ना प्लेस पसंद आता है। तो वो अपने इस ट्रिप को काफ़ी इंजॉय कर रहे थे और ये था एक विलेज। ठीक है, How about something to eat I suggested. तो यहाँ पे जो हमारे नरेटर है यंग लॉयर, ये सजेस्ट करते हैं कि क्यों ना कुछ खाया जाए। Let's go to a restaurant and I will buy you lunch. चलो एक रेस्टोरेंट में चलते हैं और मैं तुम्हें एक लंच खरीद दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे इतना जो नरेटर है इतना खुश है उस हैक ड्राइवर से, वो लंच के लिए भी ऑफर करते हैं और साथ ही साथ किराया तो पे कर ही रहे हैं, एक घंटे का दो dollar. Well, I ought to go to home to the wife. I don't care much for these restaurants, only four of them and they are all bad. तो हैक ड्राइवर बोलता है कि मुझे तो घर जाना है अपनी पत्नी के पास, मेरी पत्नी खाना बनाई होगी, और मुझे यहाँ पे रेस्टोरेंट्स पसंद नहीं आते हैं। यहाँ पे सिर्फ चार ही रेस्टोरेंट्स है और उन चारों के चारों में उतना सर्विस अच्छा नहीं है, खाना अच्छा नहीं मिलता है। Tell you what will do, मैं तुम्हें बताता हूँ हम क्या करेंगे। We will get the wife to pack up a lunch for us. मैं अपनी वाइफ के पास जाऊँगा और वहाँ पे एक लंच पैक करवा लूँगा। ठीक है, she won't charge you more than half an hour. तो वो तुमसे आधे डॉलर से ज़्यादा नहीं लेगी। तो देखिए ये हैक ड्राइवर काफ़ी समझदार है और यहाँ पे जाके भी अपना वो बिजनेस खड़ा कर रहा है। ठीक है, पत्नी के पास खाना खाने के लिए जाएगा तो बोलता है कि मेरी पत्नी तुमसे आधे डॉलर से ज़्यादा चार्ज नहीं करेगी। ठीक है, and it would cost you more for a greasy meal in a restaurant. और अगर तुम रेस्टोरेंट में जाओगे तो वहाँ पे ग्रीजी मतलब ऑयली तेल तेला खाना मिलेगा आपको और वो भी आपको अच्छा नहीं लगेगा और उससे ज़्यादा पे करना होगा। And we will go up to Wade's Hill. तो हम क्या करेंगे, हम अपनी पत्नी से खाना ले लेंगे और कहाँ जाएंगे, वेड्स हिल में जाएंगे और वहाँ पे व्यू एंजॉय करेंगे और साथ ही साथ खाएंगे भी। ठीक है, तो ये उस हैक ड्राइवर ने सजेस्ट किया नरेटर को।
I know that Bill's helpfulness to the young fellow from the city was not entirely a matter of brotherly love. मुझे ये बात पता था कि बिल का इतना हेल्प करना, वो भी शहर से आए हुए एक नौजवान लड़के को, ये सिर्फ एक भाई वाला प्यार के कारण नहीं था। शहर से कौन आया हुआ है? हमारे जो नरेटर है यंग लॉयर, तो उनको जो ये बिल हेल्प कर रहा है इतना चीज़, तो ये हेल्प सिर्फ वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि काइंडनेस या फिर लव के कारण हेल्प कर रहा है, वो हेल्प इसलिए कर रहा है क्योंकि I was paying him for his time, मैं उसके समय के लिए उसे पे कर रहा था। कितने के रेट से? एक घंटे का दो डॉलर, ठीक है। In the end I paid him for six hours including the lunch hour at what was then a very high price. और अंत में मैंने उसे कितने घंटों के लिए पे किया? छः घंटों के लिए। और इस छः घंटे में एक घंटा लंच our का भी था, मतलब पाँच घंटे तो राइडिंग का किराया तो दिया ही उसने, प्लस लंच our के टाइम में भी जो खाना खाया उसका किराया भी उसने लिया, ठीक है। टोटल कितना पे किया होगा उसने? एक घंटे का दो डॉलर तो छः घंटे का बारह डॉलर, ठीक है। और ये उस ज़माने में काफ़ी हाई प्राइस माना जाता था। But he was no more dishonest than I, लेकिन बिल मेरे से ज़्यादा डिसऑनेस्ट या फिर बेईमान नहीं था। क्यों? क्योंकि I charge the whole thing to the firm. यहाँ जितना भी बिल बन रहा था वो सब बिल मैंने किसके नाम पे बनवा दिया? फर्म के नाम पे। कौन सा फर्म याद है आपको? मैग्निफिसेंट लॉ फर्म, जिसमें हमारे जो नरेटर है वो उसमें काम करते हैं। किस पोस्ट में? जूनियर असिस्टेंट क्लर्क में, ठीक है। But it would have been worth paying him myself to have his presence. तो यहाँ पे नरेटर बोलते हैं कि लेकिन ये जो बिल है या फिर Hack Driver है, ये इतना मज़ेदार आदमी है कि इसके साथ समय गुजारने के लिए मैं चाहूँ तो अपने पॉकेट से भी पे कर सकता हूँ, ठीक है। His cheerful country wisdom was very refreshing to a country boy like myself who was sick of the city. तो वो कंट्री विजडम, कंट्री मतलब रूरल एरिया, तो रूरल एरिया का रहने वाला ये लड़का था बिल, काफ़ी समझदार था, काफ़ी खुश मिजाज का भी था, और इसका खुश मिजाजीपन काफ़ी रिफ्रेशिंग था मेरे जैसे रूरल एरिया में रहने वाले लड़के के लिए, जो कि शहर में रह रह के काफ़ी परेशान हो चुका था, ठीक है। सिक ऑफ the city मतलब शहर में रह के परेशान हो जाना। कंट्री बॉय, यहाँ पे ये कंट्री बॉय कौन है? हमारे नरेटर है। ये पहले रूरल एरिया में रहते थे, ठीक है, लेकिन अभी ये पढ़ाई और आ, ट्रेनिंग करने के लिए अभी कहाँ आए हुए हैं? सिटी आए हुए हैं, ठीक है। तो सिटी इनको पसंद नहीं आ रहा है, इसलिए अभी वापस जब इनको न्यू मुलियन में जाने का मौका मिला तो यहाँ का जो चीयरफुल कंट्री विजडम है ये इनको काफ़ी रिफ्रेश कर रहा है, अच्छा लग रहा है इन्हें। As we sat on the hilltop looking over the pastures and creek which slipped among the trees, he talked of New Mullion and painted a picture in words of all the people in it. अब हम लोग कहाँ बैठ चुके थे? हिल टॉप में बैठ चुके थे। कौन सा हिल टॉप? ये वेट्स हिल। इसके ऊपर बैठ के क्या करेंगे? लंच करेंगे। और बैठ के लंच तो कर ही रहे थे और साथ साथ क्या देख रहे थे? लुकिंग ओवर the pastures, Hare Hare मैदान देख रहे थे। क्रीक, क्रीक होता है एक स्मॉल रिवर, तो पेड़ों के बीच से जो छोटी छोटी नदियाँ थी वो बह रही थी, वो देख रहे थे। और देखते देखते he talked of New Mullion and painted a picture in words of all the people in it. वो जो बिल था वो न्यू मुलियन के बारे में बताता है और वहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं न्यू मुलियन में उन सबको डिस्क्राइब करता है। Painted a picture in words का मतलब किसी को डिस्क्राइब करना, ठीक है।
He noticed everything but no matter how much he might laugh at people, he also understood and forgave their foolishness. ये जो Hack Driver था या फिर बिल था वो हर चीज़ को नोटिस करता था, ठीक है, लेकिन भले ही वो लोगों पर कितना भी हंसे, वो सबको समझता था, सबका दुख दर्द समझता था और उनके बेवकूफ़ी को उनको उनको माफ़ भी कर देता था, ठीक है। तो ये और एक कैरेक्टर हो गया Hack Driver का, ये भी आप अंडरलाइन कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे ये सब भी है, ये सब भी अंडरलाइन करते चलिएगा। He described the minister's wife who sang the loudest in church when she was most in debt. तो वो Hack Driver एक मिनिस्टर की वाइफ को डिस्क्राइब करता है, जब वो सबसे ज़्यादा कर्जे में होती थी तो वो चर्च में जाके सबसे ज़ोर से गाना गाती थी, ठीक है। He commented on the boys who came back from college in fancy clothes. फिर वो Hack Driver उन लड़कों के बारे में बताता है जो कॉलेज से वापस लौट रहे थे और काफ़ी फैंसी क्लोथ्स पहने हुए थे। He told about the lawyer whose wife could never succeed in getting him to put on both a collar and a tie on the same day. और साथ ही साथ वो Hack Driver एक लॉयर के बारे में भी बताता है जिसकी पत्नी कभी सक्सेसफुल नहीं हुई उसे एक कॉलर और टाई साथ में पहनाने के लिए, ठीक है। मतलब वो जो लॉयर था वो कभी भी कॉलर और टाई एक साथ नहीं पहन पाता था एक ही दिन में, क्या तो वो कॉलर पहनता था नहीं तो टाई पहनता था। खैर ये सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे बढ़ते हैं। He made them all laugh. तो ये ऐसे करते करते और भी कई सारे लोगों के बारे में वो Hack Driver नरेटर को बताता है हिल टॉप में बैठ के। On that day I came to know New Mullion better than I did the city and to love it better. और उस दिन नरेटर को समझ में आया कि वो न्यू मिलियन को ज़्यादा अच्छे से जानने लगे हैं अपने सिटी के मुकाबले, ठीक है। भले ही वो रहते हैं सिटी में, लेकिन ये एक दिन के लिए यहाँ पे आई न्यू मिलियन में, लेकिन काफ़ी अच्छे से जानने लगे न्यू मिलियन को और इन्हें आपसे लगाव भी हो गया। Bill didn't know about colleges and cities, but he had traveled around a lot of the country and had had a lot of jobs. Bill को कॉलेजेस और शहरों के बारे में पता नहीं था, लेकिन चूंकि उसने कई सारा ट्रैवलिंग किया हुआ था, ठीक है, पूरे कंट्री में, मतलब पूरे रूरल एरिया में, इसलिए उसके पास कई सारे जॉब्स भी थे। From his adventures he had brought back a philosophy of simplicity and laughter. और उसने जितना भी एडवेंचर्स मतलब एक्साइटिंग एक्सपीरियंस गैदर किया है लाइफ में, ठीक है, उन सब एक्सपीरियंसेस से उसने जीवन जीने का एक अच्छा सा तरीका सीख लिया है। वो तरीका क्या है? Life of simplicity and laughter. Simple तरीके से जीवन जियो और हंसते हंसते जीवन जियो, ठीक है। ही स्ट्रेंथन मी, तो इसका ये बिहेवियर लाइफ जीने का ये मैनर, ठीक है, मुझे भी काफ़ी मजबूत कर रहा था। हमें पता है कि जो हमारे नरेटर है वो सिटी लाइफ से परेशान हो चुके हैं। एक तो उनको वहाँ पे ट्रेनिंग करना पड़ रहा है और वहाँ का जो सिटी का जो साइड है जो उन्हें देखने को मिला अपने जॉब के कारण, ठीक है, वो उन्हें पसंद नहीं आ रहा है। तो इसलिए वो चाह रहे हैं कि हम एक शांत अपने होम टाउन में चले जाएँ जिनका रूरल एरिया भी है, ठीक है, वहाँ पे जाएंगे तो उनको ट्रेनिंग पीरियड किए बिना डायरेक्टली लॉयर बना दिया जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ का जो सिंप्लिसिटी है लाइफ का, ये भी उन्हें काफ़ी पसंद आ रहा है। तो ये सब उन्हें क्या कर रहा है, स्ट्रेंथन कर रहा है अपने जॉब को क्विट करने में। समझ रहे हैं बात का गहराई? चलिए।
We left that peaceful scene of meadows and woods and resumed our search of Oliver Lutkins. तो फिर हम खाना ख़त्म करने का बाद वो मेडोज, मेडोज क्या होता है, अ फील्ड ऑफ ग्रास, ठीक है, और वुड्स जो वहाँ पे पेड़ थे, तो ये सब शांति भरा सीन को हम लोग छोड़ के अब कहाँ चले गए, रिज्यूम करने चले गए our search of Oliver Lutkins. मैंने हमने मतलब हमने अपना जो सर्च है वो फिर से स्टार्ट कर दिया। We could not find him, हम अंत में उसे ढूंढ नहीं पाए। At last Bill cornered a friend of Lutkins and made him admit what he'd guessed. अंत में क्या हुआ, बिल कॉर्नर्ड, कॉर्नर्ड का मतलब होता है किसी को दबोच लेना, पकड़ लेना। तो उसने एक लुटकिंस के फ्रेंड को पकड़ लिया और उसे कैसे भी करके मनवा लिया जो वो गेस कर रहा था। क्या मनवा लिया उसे कि Oliver's gone out to his mother's farm three miles north. Oliver कहाँ गया हुआ है, अपनी मम्मी के फार्म हाउस में गया हुआ है जो कि नॉर्थ की डायरेक्शन में है और तीन मील दूर है। एक मील लगभग डेढ़ किलोमीटर होता है, हाँ, तो तीन मील कितना हो गया, लगभग साढ़े चार kilometre. We drove out there laying plans. तो हम लोग फिर से उसी हैक में बैठ के प्लान बनाते हुए चल पड़े उसकी तलाश में। तो ये अगला प्लेस है जहाँ पे ये लोग जा रहे हैं, कहाँ पे, मदर की फार्म में। आगे बढ़ते हैं। I know Oliver's mother, she is a terror, Bill said. तो बिल बोलता है कि मैं जानता हूँ ओलिवर की मम्मी को, वो एकदम डरावनी है। I took a trunk out there for her once and she almost took my skin off because I didn't treat it like a box of eggs. एक बार मैं उनके घर में ट्रंक लेके गया हुआ था, पेटी लेके गया हुआ था, और उसने मेरा लगभग खाल उधेड़ दिया था क्योंकि मैंने उसके ट्रंक को एक बॉक्स ऑफ एग्स, मतलब एक डेलिकेट थिंग, एक कोमल चीज़ की तरह ट्रीट नहीं किया था। हो सकता है इसने पटक दिया होगा, तो उसने बहुत डांटा था उसे। किसने डांटा था? ओलिवर की मम्मी ने। She is about nine feet tall and four feet thick and quick as a cat and she sure can talk. अब यहाँ पे इनका डिस्क्रिप्शन दिया गया है ओलिवर की मम्मी का। वो नौ फीट टॉल, अब नौ फीट टॉल तो ऐसा होगी नहीं, और चार फीट मोटा कोई होता नहीं है। मतलब यहाँ पे बोलने का मतलब है कि वो काफ़ी लंबी चौड़ी थी and quick as a cat, काफ़ी फुर्तीली भी थी, और शी श्योर can talk मतलब, और वो काफ़ी अच्छा किसी को डांट भी सकती थी। ये उनका डिस्क्रिप्शन है। I'll bet Oliver heard that somebody is chasing him and he's gone on there to hide behind his mother's skirt. तो Hack Driver बोलता है कि मुझे पक्का यकीन है ओलिवर को ये बात पता चल गया होगा कि कोई उसे ढूंढ रहा है, इसलिए वो अपने माँ के पल्लू के पीछे जाके छिप गया होगा। Well will try her, चलो देखते हैं वहाँ पे क्या होता है। But you would better let me do it boy. तो फिर से यहाँ पे Hack Driver बोलता है कि आप मुझे ये सब चीज़ हैंडल करने दो। You may be great at literature and law but you haven't had real training in swearing. Swearing का मतलब होता है यूजिंग बैड लैंग्वेज। मतलब कि तुम लिटरेचर में बहुत ज्ञानी हो गए, तुम कानून में बहुत ज्ञानी हो गए, लेकिन गाली गलौज करने में या फिर गंदा लैंग्वेज यूज़ करने में तुम मेरे से ज़्यादा ज्ञानी नहीं हो, ठीक है, तो मुझे हैंडल करने देना उससे। We drove into a poor farm yard, we were faced by an enormous and cheerful old woman. तो हम कहाँ पहुँच गए अब, एक फार्म यार्ड में पहुँच गए। फार्म यार्ड क्या होता है आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं।
ठीक है, तो वहाँ हमें कौन मिला? एक काफ़ी इनॉर्मस, मतलब लंबी चौड़ी और काफ़ी हंस रही थी एक बूढ़ी सी औरत मिली। मतलब ये औरत कौन है? ओलिवर की मम्मी है, ठीक है। My guide bravely went up to her and said, remember me, I am Bill Magnuson, the carter and hackman. I want to find your son Oliver. तो मेरा गाइड, गाइड मतलब वो Hack Driver, काफ़ी बहादुरी से उसके पास जाता है और बोलता है, याद है तुम्हें, मैं बिल मैग्नूसन हूँ, the the carter and the hackman, I want to find your son Oliver, मैं आपके बेटे ओलिवर को ढूंढने आया हूँ, ठीक है। तो ऐसा जाके वो Hack Driver उस औरत को बोलता है। I don't know anything about Oliver and I don't want to, she shouted. तो वो औरत चिल्ला कर बोलती है कि मैं ओलिवर के बारे में कुछ नहीं जानती और मुझे कुछ जानना भी नहीं है। Now look here, we have had just about enough nonsense. This young man represents the court in the city and we have a legal right to search all properties for this Oliver Lutkins. तो वो Hack Driver बोलता है कि अब देखो औरत, हमें हमारे साथ पहले ही काफ़ी बकवास हो चुका है, पहले पहले ही काफ़ी भटक चुके हैं हम लोग। ये जो यंग मैन है हमारे साथ, मतलब जो नरेटर है, वो कोर्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, मतलब समन सर्व करने के लिए आए हुए हैं और हमारे पास लीगल राइट है जितने भी प्रॉपर्टी है ओलिवर लुटकिंस का वो सर्च करने का, ठीक है, हम सर्च कर सकते हैं, कानूनी अधिकार है हमारे पास। Bill made me sound very important, तो बिल ने मुझे काफ़ी बातों से उठा दिया। And the woman was impressed, और वुमेन ये सब सुन के काफ़ी इंप्रेस्ड भी हुई। She retired into the kitchen, वो किचन में जाती है, एंड we followed, और हम लोग भी उसके पीछे पीछे हो लेते हैं। She seized an iron from the old fashion stove and marched on us shouting, you search all you want to if you don't mind getting burn first. तो वो औरत किचन में जाती है और क्या निकालती है, एक ओल्ड फैशन पुराने ज़माने का चूल्हे से एक लोहे का रॉड निकालती है और उस रॉड को हाथ में लेके मारने के लिए दौड़ती है और चिल्लाती है कि तुम सर्च कर लो, तुम्हें जो सर्च करना है, अगर तुम्हें पहले थोड़ा जलने से डर नहीं लगता है तो ठीक है, पहले थोड़ा जल लो फिर तुमको जो सर्च करना है सर्च कर लो, ऐसा बोल के वो उनके पीछे दौड़ पड़ती है। She shouted and laughed at our frightened retreat, तो वो काफ़ी चिल्लाती है और हंसती है ज़ोर ज़ोर से और हम लोग काफ़ी डर के वहाँ से भागने लगते हैं। Let's get out of here, she will murder us, Bill will whispered. तो बिल धीरे से बोलता है कि निकलो यहाँ से जल्दी से, नहीं तो ये हमें मार डालेगी। आउटसाइड he said, और बाहर में जाके वो Hack Driver बोलता है कि did you see her smile, क्या तुमने उसका स्माइल देखा, वो हमारे ऊपर हंस रही थी, ठीक है, she was laughing at us. I agree that it was pretty disrespectful treatment, तो मैंने भी अग्री किया कि काफ़ी ये बेइज्जती हो गई हमारी यहाँ पे। We did however search the house, लेकिन हमने घर को सर्च तो किया। अब कैसे सर्च किया, क्योंकि since it was only one storey high, सिर्फ एक मंजिला वो बिल्डिंग था। बिल वेंट राउंड it, तो बिल उसके चारों तरफ गया, peering in at all the windows, peering मतलब झांकना, और सभी खिड़की से अंदर वो झांक लिया। We examine the barn and stable. Barn क्या होता है, एक काफ़ी बड़ा बिल्डिंग होता है फार्म में जहाँ पे क्रॉप्स या फिर एनिमल्स को रखा जाता है, ठीक है। तो हमने उस बार्न को, स्टेबल जहाँ पे घोड़ों को रखा जाता है उसको देखा। We were reasonably certain that Lutkins was not there, हमें यकीन हो गया कि लुटकिंस वहाँ पे नहीं है।
It was nearly time for me to catch the afternoon train and Bill drove me to the station. और मेरा समय हो गया था दोपहर वाली ट्रेन को कैच करने का, इसलिए बिल ने मुझे स्टेशन में ड्रॉप कर दिया। ठीक है, अब वो नरेटर ट्रेन में बैठ जाते हैं और जब सिटी जा रहे होते हैं तो on the way to the city I worried very little over my failure to find Lutkins. तो जब नरेटर सिटी जा रहे होते हैं तो उनको ज़रा सा भी अफसोस नहीं है कि वो लुटकिंस को नहीं पकड़ पाए। I was too busy thinking about Bill Magnuson. मैं काफ़ी बिजी था बिल मैग्नूसन के बारे में सोच सोच कर। Really I consider returning to New Mullion to practice law. तो वो सच में अब ये इनके मन में ये बात बैठ गया था कि ये अब न्यू मिलियन आएंगे और यहीं पे लॉ प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है। If I had found Bill so deeply and rich richly human, might I not grow to love Fritz and Gustav and a hundred other slow spoken simple wise neighbours. तो वो सोचते हैं मन ही मन में कि अगर मैं बिल को इतना मतलब इंसानियत है ऐसे इंसान में, तो क्या मैं आगे चल के फ्रिट और गुस्ताफ और इसके जैसे और भी सौ लोगों को लाइक नहीं करने लगूंगा? मतलब ये लोग भी काफ़ी अच्छे लोग होंगे, मैं मुझे आगे चल के पता चलेगा ये। ठीक है, और ये लोग काफ़ी स्लो स्पोकन है, यहाँ पे लाइफ शांत है, सिंपल है और समझदार पड़ोसी लोग हैं यहाँ पे। ठीक है, तो लाइफ जीने का परफेक्ट प्लेस है ये, वो सोचते हैं। I pictured an honest and happy life beyond the strict limits of universities and law firms. तो वो इमेजिन करते हैं एक ईमानदार और काफ़ी खुशहाल जीवन उस यूनिवर्सिटी के स्ट्रिक्ट लिमिट के बाहर में। ठीक है, सेट सिटी में क्या होता है कि एक बाउंड्री होता है, उसी में आपको जीवन जीना है, लेकिन यहाँ पे एक रूरल एरिया में आपको ले आके पूरा विलेज ही आपका घर है। ठीक है, सब लोग बात करते हैं एक दूसरे से, मिल मिलाव करके रहते हैं। ठीक है, I was excited, I found a treasure. तो मन ही मन में ये हमारे नरेटर काफ़ी एक्साइटेड थे, इन्हें ये फील हो रहा था कि उन्होंने एक तिजोरी ढूंढ लिया है, खुशहाली का तिजोरी। वो तिजोरी का नाम क्या है? New Mullion. I had discovered a new way of life. मैंने एक जीवन जीने का नया तरीका ढूंढ लिया है। But if I did not think much about Lutkins, the office did. लेकिन भले ही मैं लुटकिंस के बारे में ज़्यादा नहीं सोच रहा था, लेकिन ऑफिस तो सोच रहा था। I found them all upset. मैं मैंने जब भी ये न्यूज़ सुनाया कि मैं लुटकिंस को नहीं पकड़ पाया, तो सब कोई क्या हो गए, अपसेट हो गए ऑफिस में। ठीक है, next morning the case was coming up in the court. अगली सुबह कोर्ट में यही केस का सुनवाई होने वाला था। And they had to have Lutkins, और लुटकिंस का वहाँ होना बहुत ज़रूरी था। I was shameful useless fellow. मैं काफ़ी शर्मनाक था, मतलब शर्म फील कर रहा था और काफ़ी बेकार सा महसूस कर रहा था अपने आप को। That morning my promising legal career almost came to an end before it had begun. तो उस सुबह मेरा जो लीगल करियर है, ठीक है, वो स्टार्ट होने से पहले ही लग रहा था आज आज अंत हो जाएगा। The chief almost murdered me. वो जो लॉ फर्म का हेड था वो तो मानो मुझे मर्डर ही कर देता। He hinted that I might do well at digging ditches. उन्होंने हिंट बोला कि मैं गड्ढे खोदने का काम अच्छे से कर सकता हूँ और मैं किसी लायक नहीं हूँ।
I was ordered back to New Mullion and with me went a man who had worked with Lutkins. तो मुझे वापस ऑर्डर दिया गया कि मैं वापस न्यू मुलियन जाऊँ और मेरे साथ इस बार एक इंसान को भेजा गया जो पहले लुटकिंस के साथ काम कर चुका है, ठीक है। I was rather sorry, इस बार मैं मेरे मन में अफसोस था। क्यों? क्योंकि because it would prevent my loafing all over again with Bill, क्योंकि इस बार चूंकि एक इंसान मेरे साथ जा रहा है इसलिए मैं वापस फिर से उस बिल के साथ, मतलब Hack Driver के साथ आवारागिरी नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। इस बात का मुझे अफसोस था। When the train arrived at New Mullion, Bill was on the station platform near his cart. तो जब ट्रेन न्यू मुलियन के स्टेशन पे पहुंची तो वहाँ पे कौन खड़ा था? स्टेशन पे बिल खड़ा था अपने कार्ट को लेके, है मतलब हैक को लेके, ठीक है। Strangely enough that old tigress Lutkins mother was there talking and laughing with Bill, not quarrelling at all. और अजीब का बात अजीब सा बात यह था कि वो जो पुरानी शेरनी जो थी, मतलब लुटकिन की जो मम्मी थी, वो बिल के साथ बात कर रही थी और काफ़ी हंस रही थी, ना कि उसे झगड़ रही थी, ठीक है। From the train steps I pointed Bill out to my companion and said, there's a fine fellow, a real man, I spent the day with him. तो उस ट्रेन की सीढ़ियों से ही मैंने उंगली से इशारा करके दिखाया अपने साथी को, ठीक है, कि वो देखो वो इंसान जो है वो बिल है, वो काफ़ी अच्छा इंसान है और उस मैंने कल का पूरा दिन उसी के साथ बिताया था, ठीक है। तो आप इस पिक्चर में भी देख पा रहे हैं, ये है ओलिवर लुटकिंस की मम्मी और ये Hack Driver है, ड्रेस से पता चल रहा है। ये है हमारे नरेटर वकील साहब और ये उनके कंपेनियन, ठीक है। He helped you hunt for Oliver Lutkins. तो ये जो कंपेनियन है ये इस लॉयर को बोलते हैं कि क्या तुम्हें इसने मदद किया था ओलिवर लुटकिंस को ढूंढने में? Yes, he helped me a lot, हाँ इसने मुझे काफ़ी मदद किया था। He must have, he is Lutkins himself, तो लगी वो तुम्हारा मदद करेगा ही क्योंकि वो खुद ही लुटकिंस है, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे काफ़ी चीज़ क्लियर हुआ, ये Hack Driver या फिर बिल या फिर डिलीवरी मैन ये और कोई नहीं बल्कि यही ओलिवर लुटकिंस है। बात का गहराई को समझ रहे हैं? तो इसका मतलब इसने और इसको पूरा बेवकूफ़ बना दिया, ठीक है। देखते हैं और आगे क्या लिखा हुआ है। What really hurt me was that when I served the summons, Lutkins and his mother laughed at me as though I were a bright boy of seven. तो सबसे ज़्यादा हर्ट नरेटर को ये किया कि जब मैंने समॉन को सर्व किया, ठीक है, ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इसके हाथ में समॉन को सर्व कर दिया गया है, तब क्या हुआ, लुटकिन और उसकी माँ उसके ऊपर ऐसे हंसे मानो वो एक सात साल का बच्चा हो, ठीक है, मतलब काफ़ी उसको नीचा फील करवा दिए। With loving kindness they begged me to go to go with them to a neighbour's house for a cup of tea. लेकिन उसी काइंडनेस के साथ, वापस उसी लविंग काइंडनेस के साथ ये दोनों, दे कौन, आ, हमारे ओलिवर लुटकिंस और उनकी मम्मी, ये दोनों प्रार्थना करते हैं नरेटर से कि चलो हमारे पड़ोसी के घर चलो और एक कप वहाँ पे कॉफ़ी पी लो। क्यों ऐसा? क्योंकि I told them about you and they are anxious to look at you, said Lutkins joyfully. तो लुटकिंस खुशी से बोलता है कि मैंने उनको तुम्हारे बारे में बताया और वो लोग काफ़ी क्यूरियस है तुम्हें देखने के लिए। क्यों क्यूरियस है? क्योंकि they are about the only folks in the town that missed seeing you yesterday. यही कुछ लोग हैं जो तुम्हें कल नहीं देख पाए, बाकी तुम्हें पूरा टाउन तुम्हें देख लिया था। ठीक है, तो यहीं पे ये स्टोरी एंड हो जाता है। अब यहाँ पे एक सवाल आपके मन में आ रहा होगा कि कल इस नरेटर ने इस ओलिवर लुटकिंस के साथ पूरा दिन स्पेंड किया और ये लोग कई सारे जगह गए, तो वहाँ पे कितने सारे इंसान थे ना, तो उनमें से कोई एक इंसान भी क्या ये रिवील नहीं कर पाया या फिर ये हिंट नहीं दे पाया इस नरेटर को कि यही ओलिवर लुटकिंस है? क्या हर इंसान मिला हुआ था इससे? ऐसा तो नहीं हो सकता है ना। तो ऐसा क्या हुआ था? तो याद है हम आपको एक लाइन बोले थे जो हम आपको बाद में समझाएंगे, वो लाइन वहाँ पे पेज नंबर थ्री में ये रहा। याद है आपको ये लाइन, हम इसका मतलब आपको बोले थे बाद में समझाएंगे कि if you want I will go into Fritz and ask for him. हर बार किसी ना किसी तरीके से उस हैक ड्राइवर ने यह प्लान बना लिया था कि मैं पहले जाऊंगा किसी से भी पूछने, ठीक है, और तुम मेरे पीछे छिप के रहना। मतलब हर जगह पहले ये हैक ड्राइवर एंटर करता है, वहाँ पे पूरा अपना प्लान बना बता देता है, उसके बाद इनका प्लान सक्सेसफुल हो जाता था। तो यही रीज़न है कि इसीलिए नरेटर ये समझ नहीं पाए या फिर नरेटर को कोई भी इंसान ये रिवील नहीं कर पाया कि वो जिसके साथ घूम रहा है वही क्या है, ओलिवर लुटकिंस है। ठीक है, तो यही था ये स्टोरी। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। और वीडियो को एंड करने से पहले ये देखिए, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है, इसका जवाब आप खुद ही देने का कोशिश कीजिए कमेंट सेक्शन में। ठीक है, चलिए फिर एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और बस इतना ही, चलिए फिर एंड करते हैं, और कमेंट करके भी बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। चलिए फिर मिलते हैं बहुत जल्द किसी और चैप्टर के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.